हलो दोस्त आज के इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज हम अन्बोक्स करने जा रहे हैं डीलिंग का 8 गीगाबिट डेक्स्टॉप स्विच तो यह की स्विच है जो कि वह काफी कॉम्पैक्ट है अगर आपके घर में आपने राउटर लगा रखा है और राउटर में आपको पोर्ट्स कम पड़ रहे हैं तो इसको एक्स्टेंट करने के लिए आप इस तरह के किसी स्विच को यूज कर सकते हैं तो इसकी जो खास बात है वो यह है कि इसमें जो आपका पोर्ट दिया गया वो आठ है तो आपके राउटर का गीगाबिट होने से कोई फरक नहीं पड़ता है अगर आप स्विच जो आपको हैं अगर आप लगाते हैं तो यह दिलिंग कंपनी का है तो आई इसको देखते ह गया है DGS-108A कुछ स्पेसिफिकेशन जो इसके जो फीचर दिये गया है वो यह मेंशन किया गया है साइलेंट फैनलेस दिजाइन तो इसके अंदर कोई भी फैन नहीं है किस तरह का तो बहुत ही साइलेंट है आप आप डिवाइसे कर सकते हैं इसके अलावा प्लग अन प् इसके लावा यहां पे कुछ डिटेल्स मेंचन किये गया है इस साइड में यहां मेंचन किया गया कि इसके अंदर क्या-क्या आइटम्स हैं स्विच है हमारा एट पूट का क्विक इंस्टॉलेशन गाइड है इसके लावा पावर एडप्टर है तो चलिए इसको बॉक्स को उपन करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या मिलता है बॉक्स को उपन करते हैं तो सबसे पहले हमारा कुछ पेपर वर्क मिलते हैं जिसमें आपका वारेंटी एंस सेफटी इंफॉमेशन है इसको आप देख करके अगर आपको नहीं पता है कि इसको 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 अब इसको अब इस साइड में रखते हैं और देखते हैं इस box के अंदर क्या-क्या है इसके आगे बढ़ते हैं तो हमारा मिलता है power adapter और इसके लामा इसमें कुछ भी नहीं है तो जो power adapter इसका output वो 5V 1A है अब जिस तरीके से हमारा switch काफी compact है उसे तरीके से इसका adapter भी काफी compact दिया गया है अच्छी बात है कि यह छोटा है जिससे की ज्यादा space नहीं लेगा आपके outlet में आए अब अपने switch को उपन करते हैं और देखते हैं इसको कि कितना compact है कैसा है टॉप यहाँ पे dealing का logo दिया गया है इसके front में यहाँ भी logo दिया गया इसके लावा model number मेंशन किया गया है उसके बाद आपका यह power indicator के लिए एक LED गया है उसके बाद आपका यह 8 जो land ports हैं उनके indicators दिये गया है इसके back side में आप देखेंगे तो यहाँ पे 8 port दिया गया है एक से लेकर 8 तक जैसा कि इसमें mention किया गया है कि आप इसके 8 devices connect कर सकते हैं लेकिन actually आप इसमें 7 device ही connect कर पाएंगे क्योंकि एक में तो आपका input आएगा बाकी साथ में आप अपने कोई भी device connect कर सकता है इसके back side में इसका serial number और model number mention किया गया है को certification information दिये गया है इसके लावा जो सबसे अची बात इसकी है कि इसका जो size यह काफी compact है अगर आप personal uses के लिए ले रहे हैं घर में install करने के लिए ले रहे हैं तो जो आपके gigabyte के heavy routers आते हैं, heavy switches आते हैं उनसे तो काफी अच्छा है तो यह घर में use करने के लिए बहुत ही अच्छा है मतलब आपका ज्यादा space नहीं लेगा और दिखने में भी काफी प्यारा है इस side में आपका power socket लगाने का socket दिया गया है जिससे कि आप इसको power कर सकते हैं तो इस वीडियो में बिस इतना ही मुझे अमीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो का लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हमारे सेनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद